क्या आप लोग जानते हैं कि Jugnu Me Light कहाँ से आती है? आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में सुना होगा, लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने इसको देखा भी होगा। दरअसल ये जो छोटा सा इंसेक्ट है ये आजकल शहरों में बहुत ही कम नज़र आता है, लेकिन अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो ये आपको गांव में ज़रूर मिल जाएगा। तो ये एक ऐसा छोटा सा कीड़ा होता है जिसकी बॉडी रात को अंधेरे में ग्लो करती है। जुगनू के अंदर लिटरली लाइट, एक बल्ब की तरह जो लाइट है, एक छोटे से इंसेक्ट में कैसे जल सकती है, मतलब ये पॉसिबल कैसे है? तो साइंटिस्ट भी पहले इसको एक मिस्ट्री की तरह देखते थे कि इसके अंदर जो लाइट है वो कैसे आती है, यानी कि किस केमिकल यूज से इनके अंदर जो लाइट है वो प्रोड्यूस होती है। लेकिन जब इसके ऊपर रिसर्च की गई तो साइंसदानों ने इसकी वजह मालूम कर ली, और वजह ये है कि जुगनू के अंदर लूसीफ्रिन नाम का एक केमिकल मौजूद होता है। दुनिया में एक ही नहीं बल्कि बहुत सारे ऐसे जानदार मौजूद हैं जो कि जगमगाते हैं, जैसे कि कुछ बैक्टीरियाज, कुछ मछलियां और कुछ केकड़े वगैरह। हालांकि जुगनू के अंदर मुसलसल जो है वो लाइट नहीं जलती, कुछ देर के लिए जलती है और फिर बंद हो जाती है। तो उसकी लाइट से ऐसा लगता है कि जैसा इसका जो कनेक्शन है वो उसके सांस लेने से मिलता है, और एक्चुअल में ये है भी ऐसा ही, यानी उसकी जो लाइट है वो कुछ सेकंड के लिए चमकती है और फिर बुझ जाती है। और इनकी लाइट का जो चमकना है उसका बेसिकली जो मकसद है वो है कम्युनिकेशन, यानी जुगनू जो है वो आपस में जब कम्युनिकेट करते हैं तो उस वक्त जब इनकी जो लाइट होती है और बुझती है और चल रही होती है उस उस तरह से जो है ये आपस में कम्युनिकेशन करते हैं, यानी कि आपस में बात करने के लिए ये अपनी लाइट को, आसान लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि अपनी लाइट को बात करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आपको बताते चलें कि जुगनू के चमकने को साइंस की जो लैंग्वेज में इसका जो नाम है तो वो है जी बायोल्यूमिनेसेंस। ये जो है सिर्फ दो केमिकल्स की वजह से होता है। उसमें से जो एक केमिकल है उसका नाम है लूसीफेरिन, दूसरा जो केमिकल है उसका नाम है लूसीफ्रेज। यानी जुगनू के अंदर लूसीफेरिन केमिकल होता है, सिंपली अगर आपको बताया जाए तो। जब जुगनू सांस लेता है तो जो हवा में जो ऑक्सीजन होती है वो जो है लूसीफेरिन केमिकल के साथ मिलकर कंबाइन हो जाता है, और जो लूसीफेरिन केमिकल होता है, यानी ऑक्सीजन और लूसीफेरिन जब दोनों कंबाइन होते हैं तो उस वक्त जो केमिकल प्रोड्यूस होता है उसको कहते हैं लूसीफ्रेज। लूसीफ्रेज एक एंजाइम है जो कि प्रोड्यूस होता है इस सिस्टम में। अब सिंपल ये है कि लूसीफ्रेज अगर ना हो तो लूसीफेरिन और ऑक्सीजन कभी भी कंबाइन नहीं हो पाएंगे। तो सिंपल ये कि लूसीफ्रेज जब लूसीफेरिन और ऑक्सीजन को कंबाइन करता है तब ऑक्सीजन जो है तब जो है वो एनर्जी प्रोड्यूस होती है, तो तब ये जो है आपको लाइट की शक्ल में नजर आता है। यानी जुगनू जो है जब वो सांस लेता है तो लूसीफेरिन के साथ साथ ऑक्सीजन, कैल्शियम, एडेनिस, यानी कि जुगनू जब सांस लेता है तो उस वक्त, यानी अगर आपको मज़ीद साइंटिफिकली बताया जाए तो जुगनू जब सांस लेता है तो ऑक्सीजन और लूसीफ्रिन जब कंबाइन होते हैं, उसके साथ साथ कैल्शियम एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहेंगे ए डी पी, उसके बाद लूसीफ्रिन और ऑक्सीजन, ये चारों जो हैं वो कंबाइन होते हैं। यानी कि लूसीफ्रिन और ऑक्सीजन अकेला नहीं, ये चारों जो हैं कंबाइन होते हैं। ये सब मिलकर जो है वो लाइट को प्रोड्यूस करते हैं। और इनके बारे में एक फैक्ट ये है कि जो जुगनू होते हैं उनके अंदर यानी कि इनहेल करने वाला जो सिस्टम होता है वो नहीं होता। जैसे हम लोग सांस जो है वो अपने अंदर लेकर जाते हैं, ये सिस्टम उनके अंदर मौजूद नहीं होता। यहाँ ये भी कहा जा सकता है कि जुगनू के अंदर लंग्स वाला जो सिस्टम है जिससे सांस लिया जाए वो सीन नहीं होता, जिसकी वजह से जो जुगनू होते हैं वो अपनी बॉडी के नीचे वाले पार्ट से ही सांस लेते हैं, जिसको ट्राइकोल्स कहते हैं। और जो ऑक्सीजन है वो इसी ट्राइकोल्स के जरिए ही अंदर आता है और जिसकी वजह से ये सांस लेते हैं। तो इस तरह से जुगनू के अंदर सिर्फ येलो कलर का या गोल्डन कलर का ही लाइट नहीं होता, नेचर ने इनके अंदर और भी बहुत सारे कलर्स जो हैं वो बनाए हैं, जिनमें येलो, ग्रीन, रेड, ब्लू इस तरह के कलर्स वाले जुगनू भी अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं। और एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि पुराने ज़माने में लोग जो हैं वो जुगनू का इस्तेमाल अपने घर को ब्राइट करने के लिए या वहाँ पर लाइट के तौर पर इसको इस्तेमाल करते थे। तो वो लोग क्या करते थे, वो छोटे छोटे से सुराखों वाला कोई बर्तन लेते थे जिसके अंदर वो उनको काफ़ी ज़्यादा मिकदार में जुगनू को बंद कर देते थे या शीशे के जार में उनको बंद कर देते थे और ऊपर से जो उनका लिड होता था उसको थोड़ा सा उनकी सांस लेने के लिए उसके अंदर सुराख करके उसको बंद कर देते थे। इस तरह से वो जुगनू को इस्तेमाल कर सकते थे रोशनी के लिए और जुगनू जो थे वो जिंदा भी रहते थे। कुछ लोगों का मानना ये भी है कि ज़्यादातर जो लाइट प्रोड्यूस करते हैं वो मेल जुगनू होते हैं, जो कि लाइट को प्रोड्यूस करके फीमेल जुगनू को अपनी तरफ अट्रैक्ट करवाते हैं। तो ये थी हमारी आज की छोटी सी इंटरेस्टिंग सी वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।